कॉंग्रेस पार्टी की कमान राहूल गांधी के हातों में जाएगी या प्रियांका गांधी वाडरा के हातों में ये सवाल लगतार उठ रहा है कॉंग्रेस का नेत्रित्व राहुल गांधी करेंगे या प्रियंका गांधी वाड़ा हर कोई जानना चाहता है इन सब के बीच में अब प्रियंका गांधी वाड़ा ने जिस तरह से उत्तर प्रदेश में कॉंग्रेस का नेत्रित्व किया जिस तरह से प्रियंका गांधी बाड़ा ने यूपी चनाव में कॉंग्रिस को जमीनी स्तर पर मजबूत किया उसे लेकर राजस्थान के पूर्व डिप्टी सीम सचिन पाइलट का बयान सामने आ गया है सचन पाइलट का एक इंटर्व्यू सामने आया है जिसमें सचन प्रियंका गांधी बाद्रा की तारीफों के पुल बानते हुए सुनाई पड़ रहे हैं इस इंटर्व्यू में सचिन पाइलेट सीधी तरह से कह रहे हैं कि प्रियंका गांधी वाड़ा के नेत्रित्व पर उन्हें भरोसा है उन्हें यकीन है कि प्रियंका एक बेहद बहतरीन नेता हैं, उन्होंने बहुत अच्छी तरह से कॉंग्रेस का नेत्रित्व किया है और वो बहतरीन तरीके से कॉंग्रेस का मार्ग दर्शन कर रही है सचिन, यूपी चुनाव में प्रियंका गांधी वाड़ा द्वारा उठाए गए मुद्दो को लेकर भी तारीफ करते हैं और कहते हैं जिस तरह से प्रियंका गांधी वाड़ा ने यूपी में जमीनी स्तर के मुद्दो को उठाया है वो काफी ज्यादा शांदार है और प्रियंका गांधी वाड़ा इस तरह से जो मुद्दो को उठाती है ना सिर्फ कॉंग्रेस जमीनी स्तर पर मजबूत होगी बलकि पूरी तरह से कॉंग्रेस पार्टी के अलावा जनता का विकास भी प्रियांका के मुद्दों से ही होगा सचन की बाद से आप कितना सहमत है कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके हमें बताना बिल्कुल न भूले नेक्स्ट नाइन नियूस्रूम के रिपोर्ट